हलचल बढ़ गई है, शायद भूपेंद्र सिंह हुड्डा जल्द ही पहुंचने वाले हैं। क्यों अनुराग?
देर में पहुंचने वाले हैं और इंतजार ये तमाम लोग भी कर रहे हैं यहाँ पर। लेकिन एक यहाँ का कल्चर देखिए कि जब महिलाएं वोट डालने के लिए आती हैं तो पूरी टोली में आती हैं और उसी तरीके से अगर आप देखें तो तमाम जो महिलाएं हैं वो घरों से निकल करके आज अपना वोट कास्ट कर रही हैं। तमाम लोग मौजूद हैं और कुछ वोट का आपने अपना वोट डाल लिया या डालने जा रही हैं?
डालने जाएंगे और हम हुड्डा साहब के साथ हैं।
हाँ।
हमारे बहुत
अच्छा, हम ये हम ये देख रहे हैं कि जो पूरी टोली बना के हरियाणा में एक कल्चर है कि वोट डालने के लिए सब लोग इकट्ठे घर से निकलते हैं, क्या क्या मकसद होता है इसका, या एंजॉय भी करते हैं आप इसको?
नहीं एंजॉय नहीं, हमारा मकसद है हमारे विकास के लिए। हमारे हुड्डा साहब बहुत विकास करें दस साल में और करेंगे।
हाँ।
हमारी सरकार आए।
आप आप हुड्डा जी के परिवार से इसी गांव से हैं?
नहीं नहीं, मैं गांव से गांव से हूँ मैं, इसी से।
इसी गांव से हैं? अच्छा,
फिर हमारा विकास, हमारा पूरी हरियाणा का विकास कर सकते तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा कर सकते।
चलिए, आपको भूपेंद्र सिंह हुड्डा से उम्मीदें हैं। उनका उनका गृह ये कह सकते हैं गांव है भूपेंद्र हुड्डा का, और तमाम जो उनके परिवार के लोग हैं वो एक साथ पहुंचेंगे। आप नहीं, हम कह रहे हैं कि वो परिवार के साथ अभी वोट डालने यहाँ आ रहे हैं। आप लोग क्या सोच के आप लोग क्या सोच के क्या मुद्दे पे वोट डालने आए हैं, क्या सोच के आते हैं वोट डालने?
विकास के लिए उत्साह सुना है मेरी भाभी ने, विकास के लिए
मन
कोई नहीं, आप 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 कितनी उम्र है आपकी? कितनी उम्र है आपकी?
मेरी सत्तर साल की, सत्तर से ऊपर है,
सत्तर से भी ऊपर, और आप वोट डालने आई हैं। बाकी लोगों से क्या कहेंगी जो जवान लोग कई बार वोट डालने नहीं आते हैं, रह जाते हैं, उनको क्या कहेंगी?
नौका दे उत्साह है मेरे को और बहुत खुशी हो रही
अस्सी से ऊपर।
हाँ,
है वोट डालने में।
भाई मन ऊंचा सोना सा।
अच्छा,
हाँ।
हाँ
तो ये ये देखिए किशोर, ये किशोर ये ये जो एक एंजॉयमेंट होता है एक पूरे ग्रुप में जब निकलती हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हुए, एक दूसरे पर कटाक्ष करते हुए, ये एक पूरा मेला लगता है। अब हरियाणा के गांव में महिलाएं जब वोट डालने निकलती हैं तो पूरी टोली में निकलती हैं और एक मेले की शक्ल में निकलती हैं। वो एंजॉयमेंट यहाँ पर चल रहा है, अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं, सब अपनी अपनी उम्मीदों के साथ वोट डालने आए हैं।
जी हाँ, और उधर मुंबई में नजर बनी हुई है लोगों की कि कब फिल्मी सितारे आते हैं वोट डालने के लिए। आशीष सिंह वहां मौजूद हैं एक ऐसे ही बूथ पर जहां बहुत सारे फिल्मी सितारे वोट डालने पहुंचेंगे। कुछ देर पहले किरण राव को हमने देखा वोट डालने पहुंची थी, वो आमिर खान की पत्नी किरण राव, वो दूसरे बूथ पे थी, वो तस्वीरें भी हमने देखी। और आशीष सिंह जहां पर हैं वहां पर भी इंतजार हो रहा है। जी आशीष,
हाँ जी बिल्कुल किशोर, यहाँ पर अभी सलीम खान से कुछ देर पहले जो News18 India की बातचीत हुई थी उसमें उन्होंने साफ तौर पे कहा कि वो अपने परिवार के साथ यहाँ पर पहुँचने वाले हैं। हालांकि उन्होंने ये साफ नहीं किया कि उनके साथ कौन कौन लोग आएंगे, लेकिन आमतौर पे हर बार जो चुनाव होते हैं तो उसमें जो है सलीम खान जॉगिंग करने के बाद सीधे बूथ पर ही पहुंचते हैं और वहां पर वोटिंग के अपने राइट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो कहीं ना कहीं अब अगले कुछ मिनटों में ही, अब जो सुबह का वक्त था, कहीं ना कहीं वीकेंड था, शनिवार, रविवार, सोमवार, तो इस
ये मैं मैं रोक रहा हूं आशीष आपको। ये तस्वीरें देख रहे हैं हम किस तरीके से जो क्यूआर कोड, बार कोड है उसकी स्कैनिंग की जा रही है वहां पर बूथ पर अंदर, और ये देखा जा रहा है कि आ, वोटर का आइडेंटिफिकेशन वहां से मैच किया जा रहा है। ये देखिए, वो स्कैन किया जाता है क्यूआर कोड पर्ची पर, ये पहली बार हो रहा है इस बार कि क्यू आर कोड लगाकर जो इलेक्शन की स्लिप है, वोटर स्लिप है, उस पर क्यू आर कोड है। क्यू आर कोड में देखा जाता है, क्यू आर कोड डाला जाता है और फिर जो वहां पर पोलिंग ऑफिसर है वो देख लेते हैं कि हाँ ये वही वोटर है जिनकी पर्ची है। ये देखिए, देख रहे हैं आप किस तरीके से ये इस बार तकनीक का इस्तेमाल हो रहा है और क्यू आर कोड की स्कैनिंग हो रही है इलेक्शन स्लिप्स में। ये धीरे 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 पूरे देश में फैलने वाला है। ये देखिए, ये इस इलेक्शन स्लिप पर ये कोड है, क्यू आर कोड है। ये फोन से स्कैन करते हैं वहां पर इलेक्शन ऑफिसर, और जब वो स्कैन करते हैं तो उसके अंदर वो डेटा आ जाता है और फिर चेक हो जाता है कि हाँ ये उसी वोटर का, ये उसी वोटर की पर्ची है जो वहां पर वोट डालने आया है, और फिर वो वोट काउंट हो जाता है। इस तरीके से ये तकनीक इस्तेमाल की जा रही है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं आ, किस तरीके से क्यू आर कोड की इस बार स्कैनिंग हो रही है वोटिंग प्रक्रिया में। पहली बार हो रहा है ये, और ये सुनते हैं इनको, ये बताएंगे कैसे हो रहा है।
बूथ ॲप्लिकेशनमध्ये बारकोड तुम्ही स्कॅन करून लोकांना सोडताय, तर काय नेमकी प्रोसेस आहे, कशा प्रकारे फॉलो करता?
अ, यामध्ये असं होतं, जे मतदार येतात, म्हणजे ह्या हा त्रेचाळीस नंबरचा बूथ आहे, त्रेचाळीस नंबरच्या बूथवर जे जेवढे मतदार आहे तेवढ्या मतदारांचं ह्या बूथ ॲपवर रजिस्ट्रेशन झालेलं आहे आणि त्या म मतदाराचा नंबर टाकला किंवा ते बारकोड स्कॅन केला.
चलिए, ये ये मराठी में बता रहे हैं, लेकिन बात वही है जैसा हमने बताया कि वो जो वोटर स्लिप लेके आता है मतदाता, उसके वोटर स्लिप में, इलेक्शन वोटर स्लिप में एक क्यू आर कोड है, उसको चेक किया जाता है, उससे स्कैन किया जाता है फोन के जरिए, और फिर चेक किया जाता है कि ये वोटर स्लिप सही है और वोटर सही है। ये तकनीक का इस्तेमाल यहां पर हो रहा है। जी प्रियंका, प्रियंका आवाज मिल रही है?
जी जी किशोर।
जी, तो हमने महाराष्ट्र में देख रहे हैं कई जगह स्लिप, वोटर स्लिप पर ना क्यू आर कोड बना हुआ है। क्या हरियाणा में जो वोटर स्लिप्स हैं वहां पर क्यू आर कोड है, या जहां पर आप हैं वहां क्यू आर कोड है वोटर स्लिप पे?
जी
बार ये स्कैन स्कैन कर रहा।
अ, जी किशोर, यहाँ तो अ, नहीं, यहाँ तो हमें इस तरीके से कुछ नजर नहीं आया है, लेकिन अगर हम अ, लोगों की अ, एक बार अगर अपना वोटर स्लिप यहाँ पर दिखा सके। अ, नहीं किशोर, यहाँ पर जो वोटर स्लिप्स हैं उसमें किस तरीके का क्यू आर कोड नहीं नजर आ रहा है, यानी कि जिस तरीके से आमतौर पर होती है वोटिंग स्लिप, शायद महाराष्ट्र में उसको लॉन्च किया गया, लेकिन हरियाणा के इस गांव में जो तमाम लोग आ रहे हैं इनकी वोटर स्लिप में इस तरीके से क्यू आर कोड बना हुआ नजर नहीं आ रहा है।
जी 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 हाँ, ये ये लग रहा है बिल्कुल बिल्कुल कुछ।